हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं World Radio Day के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि World Radio Day क्या होता है, इसको आखिर क्यों मनाया जाता है और इसका महत्व यानी सिग्निफिकेंस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो फिर चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि Radio Day क्या होता है। दोस्तों, आपने रेडियो को कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा। आपने उस रेडियो में सॉन्ग और न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी। पुराने समय में रेडियो का काफ़ी महत्व होता था क्योंकि लोगों के पास उस समय टीवी काफ़ी कम हुआ करते थे। रेडियो में अलग-अलग प्रकार के समाचार आते रहते थे और साथ ही अलग-अलग प्रकार के सॉन्ग्स भी आते रहते थे। पुराने समय की अगर मैं बात करूं तो पुराने समय में एक परिवार के सभी लोग बैठकर रेडियो को सुना करते थे। लेकिन अगर मैं आज के समय की बात करूं तो आज के समय में हमारे स्मार्टफोन में भी रेडियो आ चुका है। पुराने समय में ऐसा होता था कि अगर कोई क्रिकेट का मैच चल रहा है तो उसकी जो कमेंट्री होती है वह रेडियो पर लोग सुनते थे। रेडियो का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि ताकि लोगों को सूचना, संचार और गीतों के माध्यम से लोगों को मनोरंजन मिल सके। लेकिन टेलीविज़न, इंटरनेट और मोबाइल जैसी चीज़ें आने के बाद रेडियो का पहले जैसा इस्तेमाल नहीं हो रहा है। लेकिन अब भी रेडियो का महत्व कम नहीं हुआ है। इसीलिए दोस्तों, रेडियो को एक दिन भी दिया गया है। इसको याद करने के लिए हर वर्ष 13 फरवरी को रेडियो दिवस के रूप में लोग मनाते हैं। इसको पूरी दुनिया में World Radio Day यानी विश्व रेडियो दिवस के रूप में पूरी दुनिया में मनाया जाता है। अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि Radio Day को आखिर क्यों मनाते हैं। Radio Day इसलिए मनाया जाता है कि ताकि लोगों को रेडियो के बारे में जागरूक किया जाए। दुनिया भर में सूचना को आदान प्रदान करने के लिए और लोगों को शिक्षित करने में रेडियो की एक अहम भूमिका रही है। यह रेडियो पत्रकारों के लिए एक प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से वो अपनी बातों को दुनिया के सामने रख सकते हैं। और रेडियो पर हम उन पत्रकारों की आवाज़ सुनकर देश विदेशों में आखिर क्या हो रहा है, हम वो सारे समाचार हम जान सकते हैं। अगर मैं Radio Day के हिस्ट्री यानी इतिहास की बात करूं तो साल 2010 में पहली बार Radio Day मनाने का प्रस्ताव रखा गया था।
फिर एक साल बाद यानी 2011 में यूनेस्को की महासभा के छत्तीसवें सत्र में 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस घोषित किया गया। फिर दो साल बाद यानी 14 जनवरी 2013 को यह मंजूरी मिल गई कि रेडियो दिवस को हर वर्ष 13 फरवरी को ही मनाया जाएगा। तो हर वर्ष Radio day मनाया जाता है। इसकी हर वर्ष एक अलग थीम भी होती है। हमने ये जान लिया है कि Radio day को क्यों मनाया जाता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हम Radio day को कैसे मनाते हैं? हर वर्ष यूनेस्को दुनिया भर के ब्रॉडकास्टर्स और समुदायों के साथ मिलकर रेडियो दिवस के अवसर पर कई तरह की गतिविधियों का आयोजन करता है और इसी दिन संचार के माध्यम से लोगों को Radio day के बारे में जागरूक किया जाता है। अभी मैं आपको सिग्निफिकेंस ऑफ Radio Day यानी रेडियो दिवस की आखिर क्या महत्ता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। World Radio Day मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों के बीच रेडियो के महत्व को बढ़ाने के लिए जागरूकता फैलाना है। अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि रेडियो के माध्यम से हमें न्यूज़ सुनने को मिलती हैं और इसके माध्यम से ही हम अपना मनोरंजन गीतों को सुनकर करते हैं। तो दोस्तों, आप अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे देख सकते हो कि क्या आपके घर में कोई रेडियो है और क्या आप अपने मोबाइल में रेडियो को सुनते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो दोस्तों, मैंने इस वीडियो में आपको World Radio Day के बारे में बताया है। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।